हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो Ibrahim family का नया वीडियो जो है वो आ चुका है। saba ke miscarriage के बाद कोई वीडियो आया नहीं था, तो इस वीडियो में दीपिका और sohaib ne saba को लेके कुछ अपडेट्स दिए हैं। उन्होंने कहा कि हाँ, माहौल थोड़ा ख़राब था घर का, क्योंकि बहुत बड़ी खुशी थी जो घर में आने वाली थी, लेकिन वो अधूरी रह गई। लेकिन एक चीज़ बहुत अच्छा है कि saba बहुत स्ट्रांग है और उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया है। और तो और सनी भी हर पल उनके साथ हैं, उनकी ध्यान अच्छे से रखते हैं। जैसे कि पहले वीडियोस में आपने देखा होगा, जब saba की प्रेगनेंसी थी तब सनी बहुत अच्छे से उनका खान पान का ध्यान रखते थे, साथ ही साथ उनको एक बच्चे की तरह पैम्पर भी करते थे, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी है। और तो और sohaib ने ये भी बताया कि मिसकैरेज वाले जो दिन है, दीपिका saba के साथ गई थी। जी हाँ, दीपिका जो है वो saba के साथ हॉस्पिटल में थी, क्योंकि इन दोनों के रिश्ते को लेके काफ़ी ज़्यादा बुरा भला कहा गया। इनके बीच में प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की आए दिन तैयारी होती है, क्योंकि काफ़ी सारे चैनल्स हैं जो इनके रिश्ते को लेके उल्टा पुल्टा बोलते हैं कि ननंद भाभी में रिश्ता ठीक नहीं है। लेकिन sohaib और दीपिका ने इस चीज़ को क्लियर किया। मैं तो बोलती हूँ कि इनको क्लियर करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। दीपिका गई अच्छी बात है, अगर नहीं जाती तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि दीपिका खुद प्रेग्नेंट है। आप लोगों को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, लोगों का काम है, लोग बोलेंगे, आप लोग ध्यान मत दीजिए। अब दीपिका को रेस्ट की ज़रूरत है, दीपिका को रेस्ट करना भी बहुत ज़रूरी है। बाकी जैसे कि sohaib का भी खुद का पर्सनल लाइफ है, वो शूटिंग में बिज़ी हो जाते हैं, लेकिन सनी जो है वो 24 आवर्स saba के साथ रहते हैं और उनकी केयर करते हैं और उनको बहुत प्यार करते हैं। बार बार लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये सब होता है। और छः तारीख को जो है अंकल का बर्थडे, यानी कि sohaib के पापा का बर्थडे गया, तब तक तो घर में माहौल सब अच्छा था, क्योंकि आठ तारीख को जो है वो स्कैनिंग हुआ था। तो छः तारीख का वीडियो आप लोग अभी देख सकते हैं, सब लोगों ने अच्छे से मनाया था बर्थडे। मैंने बर्थडे वाला वीडियो अभी डाला नहीं है, वो भी मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि घर का माहौल ठीक था और हम चाहते हैं कि इनके घर का माहौल हमेशा ठीक रहे। नेगेटिव लोग और नेगेटिव कमेंट्स के लेके इन लोगों के लाइफ में किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं आए, इनके प्यार को कोई इफ़ेक्ट ना करे। तो ये जो है वो बर्थडे के ब्लॉग का थोड़ा बहुत सीन मैं आपको दिखा रही हूँ। और हाँ, अंकल को मैं मेरी तरफ से बिलेटेड हैप्पी बर्थडे विश करना चाहती हूँ। मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, मेरे जितने भी फैंस हैं, व्यूअर्स हैं, सबके तरफ से बिलेटेड हैप्पी बर्थडे। तो आज का जो व्लॉग है वो यहीं पे ख़त्म करते हैं।